हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। दोस्तों फाइनली आज 16 सितंबर को सोनी ने अपने नेक्स्ट Gaming Console PlayStation 5 और PlayStation 5 Digital Edition के Price को और उसकी Launch Date को रिवील कर दिया है। और साथ में सोनी ने रिवील किया है PlayStation 5 की कुछ एसेसरीज़ के Price को भी। और इसके अलावा हमें काफ़ी ज़्यादा Surprises मिले हैं उनके इवेंट में। और उसके बाद क्या आपको एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का वेट करना चाहिए और इंडिया में PlayStation 5 कब तक अवेलेबल होगा और इंडिया में PlayStation 5 की Price क्या होगी, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में PS5 के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें PlayStation 5 शोकेस की, तो भाई मज़ा आ गया उसको देख के। जो गेम सोनी ने अपने इवेंट में दिखाई हैं, खासकर एक्सक्लूसिव Games, उनको देखने के बाद जो लोग एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स को प्री ऑर्डर करने का सोच रहे थे, तो वो मुझे उम्मीद है सभी लोग अब PlayStation 5 को ही प्री ऑर्डर करेंगे, क्योंकि जो उसकी Games हैं भाई वो हमें एक्सबॉक्स में कभी भी नहीं मिल सकती हैं। उसके अलावा सोनी ने अपने इवेंट में काफ़ी सारे हमें Surprises दिए हैं। सबसे पहला जो उनके सबसे सरप्राइज़ आया है वो है प्लेस्टेशन प्लस कलेक्शन। ये इन्होंने एक नई सर्विस स्टार्ट की है प्लेस्टेशन प्लस की। इसमें हम PlayStation 4 की काफ़ी सारी Games की कलेक्शन को PS5 में खेल पाएंगे प्लेस्टेशन स्टोर से डाउनलोड करके, और इसके लिए हमें कोई भी एडिशनल चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। उसके बाद जो दूसरा सरप्राइज़ है सोनी की तरफ से वो है स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स। मुझे पता है कि ये गेम पहले भी सोनी इसका ट्रेलर दिखा चुका है, पर जो सरप्राइज़ ये है कि स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स अब हमें PS4 5 के साथ साथ PS4 में भी मिलेगी, यानी कि अब हम PS4 में भी स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स को खेल पाएंगे। तो ये एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है PS4 के सभी यूज़र्स के लिए कि स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स अब PS4 में भी लॉन्च होने वाली है। उसके बाद सबसे बड़ा जो सरप्राइज़ था इस इवेंट का वो सबसे लास्ट में आया था। सभी सारी Price अनाउंस होने के बाद, सभी कुछ अनाउंसमेंट के बाद उस सरप्राइज़ को दिखाया गया है, और वो है गॉड ऑफ वॉर, जिसका, जिसके बारे में किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि सोनी ऐसा कर सकती है, क्योंकि जो गॉड ऑफ वॉर है उनका जो नेक्स्ट पार्ट है गॉड ऑफ वॉर का वो उन्होंने अनाउंस कर दिया है, और 2021 के लिए, यानी कि नेक्स्ट ईयर हमें नई गॉड ऑफ वॉर देखने को मिलेगी। और इस गेम के साथ मतलब मैं कहूँगा और किसी भी गेम की ज़रूरत नहीं है PS5 में। एक्सबॉक्स को मतलब तो भूल ही जाओ, अब उसका कुछ भी नहीं होने वाला है। मैं अब एक्सबॉक्स के बारे में बिल्कुल सोचूंगा भी नहीं, क्योंकि गॉड ऑफ वॉर PlayStation 5 में आने वाली है। गॉड ऑफ वॉर रैग्नारॉक यही नाम है उसका, और ये हमें मिलने वाली है बहुत ही जल्दी 2021 में। और जब भी गॉड ऑफ वॉर PS5 में इसकी जो Launch Date आ जाएगी, मैं PS5 को परचेज़ कर लूँगा।
और अब हम बात करते हैं PlayStation 5 के प्राइस की। जो PS5 का ब्लूरे एडिशन वाला Console है उसका जो प्राइस होगा वो होगा फाइव हंड्रेड डॉलर यानी कि फोर नाइन्टी नाइन। और जो उसका डिजिटल एडिशन है उसका जो प्राइस होगा वो होगा फोर हंड्रेड डॉलर, जो कि मैंने एक्सपेक्ट किया था। दोनों का ही बिल्कुल सेम प्राइस निकला है। जो PS5 का डिजिटल एडिशन है उसका प्राइस एक्सबॉक्स सीरीज़ एस से सौ डॉलर ज़्यादा रखा गया है, हंड्रेड डॉलर ज़्यादा रखा गया है। वो इसलिए है क्योंकि उन्होंने, सोनी ने अपने PlayStation 5 के डिजिटल एडिशन में कोई भी परफॉर्मेंस में कमी नहीं की है। उन्होंने सेम परफॉर्मेंस रखी है जो कि होगी PlayStation 5 के ब्लूरे ड्राइव वाले मॉडल में, और दोनों में हमें बिल्कुल सेम परफॉर्मेंस मिलेगी, सेम उसमें हमें फोर के रेजोल्यूशन मिल जाएगी। और इसके अलावा अगर हम PS5 के Launch Date की बात करें तो उसकी दो Launch Date हैं। पहली जो Launch Date है वो है 12 नवंबर, जिसमें हमें PS5 मिलेगा US, Canada, Mexico, Japan, Australia, New Zealand और साउथ कोरिया। ये सात कंट्रीज़ हैं जिस जिस पे PS4 launch होगा 12 नवंबर को। और उसके बाद जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है, जिस बाकी का जो वर्ल्ड है उसमें PS लॉन्च होगा 19 नवंबर को, 19 नवंबर को, जिसमें इंडिया भी शामिल है। पर अभी तक सोनी ने इंडिया के प्राइस को रिवील नहीं किया है, अनाउंस नहीं किया है। उसकी एक वजह है, वो वो वजह ये है कि मैंने इंटरनल न्यूज़ में मैंने मुझे पता चला है कि PS5 जो है इंडिया में दिसंबर के फर्स्ट वीक तक पोस्टपोन हो सकता है, यानी कि थोड़ा सा लेट हो सकता है PS5 इंडिया में। इसीलिए सोनी ने अभी तक PS5 के प्राइस को इंडिया में, इंडिया के लिए रिवील नहीं किया है। और पर वैसे जो इंडिया का जो प्राइस हो सकता है, जो मुझे एक्सपेक्ट है, वो होगा PlayStation 5 का जो ब्लूरे ड्राइव वाला एडिशन मॉडल होगा उसका जो प्राइस होगा वो होगा फिफ्टी थाउजेंड इंडिया के लिए। और जो उनका डिजिटल एडिशन होगा PlayStation 5 का, उसका प्राइस होगा इंडिया में फोर्टी थाउजेंड। जो एक्सबॉक्स सीरीज़ एस है उससे उसका प्राइस जो है मुझे पूरा चांस है कि या तो बिल्कुल सेम होगा या फिर थोड़ा सा महंगा होगा, यानी कि पाँच हज़ार रुपये महंगा और फोर्टी थाउजेंड तक उसका प्राइस जा सकता है। इससे ऊपर उसका प्राइस बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और जो ब्लूरे ड्राइव वाला मॉडल है उसका प्राइस बिल्कुल सेम होगा एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स के साथ, यानी कि उसका जो है ब्लूरे ड्राइव का मॉडल है एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का वो फिफ्टी थाउजेंड रखा गया है। तो सोनी भी बिल्कुल भी कोई भी गलती नहीं करेगी। उसका जो प्राइस है PS5 का, सोनी अपने ब्लूरे ड्राइव के मॉडल का जो प्राइस है बिल्कुल सेम ही रखने वाला है जो कि हमें एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का मिलने का। और अगर ऐसा होता है तो भाई एक्सबॉक्स जो उसकी सेल है वो फिर से PS4 Xbox One जैसी ही रहने वाली है। PS5 बिल्कुल ख़त्म कर देगा एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स को।
और उसके अलावा अब हम बात करते हैं PS5 के कुछ एसेसरीज़ के प्राइस की। तो जो PS5 का जो कंट्रोलर होगा, डुअल सेंस कंट्रोलर, उसका जो प्राइस रखा गया है वो है सेवेंटी सेवेंटी डॉलर। और उसके अलावा जो PS5 का जो three D pulse audio headset है उसका जो प्राइस रखा गया है वो है हंड्रेड डॉलर, जो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और उसके अलावा जो एक्स PS5 का जो मीडिया कंट्रोलर है उसका प्राइस है थर्टी डॉलर। और जो उनका चार्जिंग स्टेशन है कंट्रोलर का उसका प्राइस है थर्टी डॉलर। और उनका जो एच डी कैमरा है उसका प्राइस है सिक्सटी डॉलर। तो ये सभी जो एसेसरीज हैं उनका प्राइस भी सोनी ने रिवील कर दिया है और सभी का प्राइस मुझे लगता है कि बिल्कुल ठीक रखा गया है। सिर्फ जो प्लेस्टेशन का ऑडियो हेडसेट है उसका प्राइस मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, बाकी सभी का प्राइस बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल ठीक रखा है। तो बस अब मुझे वेट है PS5 के इंडिया लॉन्च की कि कब PS5 India में लॉन्च होता है। जब भी PS5 India में लॉन्च होगा मैं आपके लिए उसकी Unboxing लेकर आ जाऊंगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। ये था PS5 का प्राइस और उसकी Launch Date और उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में। आप मुझे बताइए कि आपको PS5 का प्राइस कैसा लगा और आप PS5 का कौन सा मॉडल परचेज़ करने वाले हैं, PS5 का ब्लूरे ड्राइव वाला मॉडल या फिर उसका डिजिटल एडिशन, मुझे ज़रूर बताइए कमेंट्स में। अगर आपको कोई सवाल हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को Like कीजिए, Share कीजिए और Channel को Subscribe कर लीजिए आने वाली सभी वीडियोस को देखने के लिए। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।